Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए हम लोग कर रहे हैं Class-8 hamara rajasthan का Chapter 9 ग्रामीण एवं शहरी प्रशासन, जिसमें हमने ग्रामीण जो प्रशासन है उसके बारे में बात कर ली थी। तो हमने देखा कि जो त्रिस्तरीय ढांचा है पंचायती राज व्यवस्था का, जिसमें निम्न जो स्तर है उस पर है ग्राम पंचायत। यहाँ पर जो अधिकारी हैं वह है सरपंच और दूसरा है ग्राम विकास अधिकारी वीडीओ, ठीक है, जिनका आपने एग्जाम भी अभी दिया था वीडीओ का, ठीक है। नेक्स्ट जो है दूसरे स्तर पर है पंचायत समिति और यहाँ पर जो अधिकारी हैं याद रखना है प्रधान होता है और एक होता है खंड विकास अधिकारी, ठीक है, ये भी होता है बीडीओ। ये था वीडीओ, ये है बीडीओ, ये है ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है। नेक्स्ट तीसरे स्तर पर जिला परिषद थी, यहाँ पर जिला प्रमुख होता है अधिकारी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी होते हैं। तो ये सब चीजें जो है वो हमने लास्ट वीडियो में बात कर ली थी, कार्यों के बारे में हमने जान लिया था। तो थोड़ा सा डाउट था मुझे, तो मैंने आपको बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके बारे में जो है वो अच्छे से आपको बताऊँगी, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि बुक में भी गलत जो है वो आ जाता है, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल सही लाइन है कि हर 3 महीने में ग्राम सभा की एक बार जो बैठक है वो बुलाई जानी आवश्यक है, ठीक है। और दूसरी बात यदि कहें इसी लाइन को दूसरे तरीके से, तो वर्ष में 4 बार ग्राम सभा की बैठक बुलाई जानी आवश्यक है, जो 26 जनवरी पर होती है, 1 मई पर होती है, 15 अगस्त पर और 2 अक्टूबर पर, ठीक है। वर्ष में 4 बार और 3 महीने में एक बार। चलिए नेक्स्ट देखिए नगरीय स्वशासन। तो नगरीय स्वशासन में देखिए सोनू अपने माता-पिता के साथ शहर में बुआ जी के घर पर आई थी, जिनका मकान बनाने का मुहूर्त पूजन था। तो पहले वो ग्रामीण प्रशासन की बात थी, अब सोनू जो है वो अपने माता-पिता के साथ कहाँ पर आई है, शहर में आई है। तो अब हम यहाँ पर शहर की बात करेंगे। जिनका मकान का मुहूर्त पूजन था, अभी पूजन खत्म होकर नींव की खुदाई का कार्य प्रारंभ ही हुआ था कि सरकारी गाड़ी में कुछ लोग आए। उन्होंने फूफा जी से मकान के कागजात के साथ-साथ निर्माण कार्य की स्वीकृति के आदेश मांगे। फूफा जी ने फाइल में लगे सारे कागज दिखा दिए। वे संतुष्ट हो गए और मुंह मीठा कर चले गए। देखिए कई बच्चे जो है वो अभी ध्यान नहीं दे रहे हैं, चैप्टर जो है वो पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं। बाद में आप लोगों को जब इतना सारा इकट्ठा याद करना पड़ेगा, जब आपको परेशानी होगी। अभी आप लोगों के पास टाइम है और आप लोग इसका फायदा नहीं उठा रहे हो। जो बच्चे उठा रहे हो बिल्कुल उनको बेनिफिट मिलेगा।
रात को जब सभी बैठे तो सोनू ने फूफा जी से पूछा कि नगर निगम वाले क्यों आए हैं? क्या पूछा कि नगर निगम वाले क्यों आए हैं? तब फूफा जी ने बताया कि यह एक सरकारी प्रक्रिया है। निर्माण से पहले नगर निगम से स्वीकृति ली जाती है कि हम यहाँ पर मकान बना सकते हैं या नहीं। शहरों में नगर निगम होता है, नगर परिषद और नगर पालिका, इनका ही काम होता है। तो गाँव में ग्राम पंचायत का होता है, उसी तरीके से शहर में इन तीन स्तरों का होता है, नगर निगम, नगर परिषद और नगर पालिका। तब सोनू ने कहा कि फूफा जी मुझे ग्राम पंचायत की जानकारी तो है, लेकिन ये नगर निगम, नगर परिषद और नगर पालिका क्या होती है? तो फूफा जी ने बताया कि यह नगरीय शासन व्यवस्था है जिसमें ये तीनों आते हैं, जिसमें क्षेत्र और जनसंख्या के मानदंडानुसार वार्ड में बांटा जाता है। तो यहाँ पर हम कैसे डिसाइड करते हैं कि नगर निगम क्षेत्र में आता है ये क्षेत्र, ये जिला, ये नगर परिषद में आता है या नगर पालिका में। तो यहाँ पर दो चीजें मायने रखती हैं, एक तो वो क्षेत्र और दूसरा वहाँ की जनसंख्या, ठीक है। और सभी वार्ड मिलकर एक नगर निगम की स्थापना करते हैं। सभी वार्ड मिलकर एक निगम की स्थापना करते हैं। अब वह नगर निगम भी हो सकता है, नगर परिषद भी हो सकता है और नगर पालिका भी। इसका मुखिया महापौर या सभापति होता है और वार्ड से चुने प्रतिनिधि क्या होते हैं, पार्षद होते हैं। यह नगर की सभी सुविधाएँ जैसे सड़क, यातायात, पेयजल, बिजली, सफाई, चिकित्सा, स्वच्छता आदि का ध्यान रखते हैं। जैसे तुम्हारे गाँव में ग्राम पंचायत के सरपंच और वार्ड पंच द्वारा गाँव का जो विकास है उसका कार्य होता है, उसी तरीके से यहाँ पर सड़क है, यातायात, पेयजल, बिजली, सफाई, चिकित्सा, स्वच्छ है, स्वच्छता, इन सब का कार्य जो है वह किस पर होता है, इस निगम पर होता है। सोनू ने कहा जैसे हमारे गाँव में सरपंच और वार्ड पंच मिलकर गाँव का विकास देखते हैं। तो देखिए सोनू के ही सारी चीजें पूछने पर हमें भी सारी जानकारी मिल रही है। शहरी शासन के तीन रूप होते हैं, यहाँ से स्टार्ट होता है आपका समझने का, नगर निगम, नगर परिषद और नगर पालिका। वे बड़े शहर जहाँ जनसंख्या पांच लाख से ज्यादा हो, वहाँ सालाना आय एक करोड़ से ज्यादा होने पर नगर निगम बनाया जाता है, ठीक है। तो वहाँ जनसंख्या कितनी होनी चाहिए, पांच लाख से ज्यादा, तो वह एरिया जो है नगर निगम में आ जाएगा। जिन शहरों की जनसंख्या एक लाख से ज्यादा और पांच लाख से कम है, वहाँ नगर परिषद की स्थापना होती है, एक लाख से पांच लाख तक, ठीक है। और जहाँ जनसंख्या पंद्रह हजार से एक लाख तक है तो वहाँ पर नगर पालिका बोर्ड बनाए जाते हैं। ये पैराग्राफ जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कैसे याद रखोगे ये, ऐसे याद रखिएगा, नीचे से याद करना स्टार्ट करें कि नगर पालिका पंद्रह हजार से एक लाख तक की जनसंख्या वाला होता है। नगर परिषद की बात करें तो एक लाख से पांच लाख और पांच लाख से ज्यादा नगर निगम।
शहर को अलग अलग क्षेत्रों में बांटा जाता है, जैसे वार्ड कहते हैं। हर वार्ड से वहाँ की जनता एक प्रतिनिधि या पार्षद चुनकर इन संस्थाओं में भेजती है कि हमारे एरिया से तो ये हेड हैं और ये जो है आगे संस्था में जाएँगे। ये अपने वार्ड के विकास के लिए कार्य करते हैं। ये प्रतिनिधि या पार्षद मिलकर अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को चुनते हैं। तो जनता तो चुन रही है किसको? पार्षद को, ठीक है। पार्षद चुनकर संस्थाओं में भेजती है और ये जो पार्षद सभी मिलकर अपने अपने जो वार्ड से जितने भी पार्षद होते हैं मिलकर वो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चुनते हैं, जिनको अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। नगर निगम की बात करें तो यहाँ पर अध्यक्ष महापौर होता है, नगर परिषद की बात करें यहाँ पर सभापति होता है, तो यहाँ पर नगर पालिका अध्यक्ष होता है, ठीक है। तो यहाँ पर तो याद करने में बहुत आसानी है। कैसे? सबसे पहले ध्यान रखिए कि हर वार्ड में से एक पार्षद जो है वो चुनकर संस्थाओं में भेजा जा रहा है, ठीक है। और ये सब मिलकर जो है वो अध्यक्ष उपाध्यक्ष चुन रहे हैं। यहाँ तक आपको समझ में आया। नगर निगम का अध्यक्ष जो है चुनते वैसे ही हैं, लेकिन यहाँ नाम जो है वो बदल जाते हैं। नगर निगम में उस अध्यक्ष को महापौर कहेंगे, नगर परिषद के अध्यक्ष को सभापति कहेंगे और नगर पालिका बोर्ड का अध्यक्ष नगर पालिका अध्यक्ष कहलाएगा। फूफा जी ने सोनू को बताया कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार इन शहरी संस्थाओं के चुनाव में एक तिहाई वार्ड महिलाओं के लिए आरक्षित रखने की व्यवस्था की गई है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है। और जब हमने ग्रामीण स्वशासन की बात की थी तो वहाँ पर तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार जो है वो बात हो रही थी, ठीक है। यहाँ पर चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत शहरी संस्थाओं की बात हो रही है कि यहाँ चुनाव में एक तिहाई जो है वार्ड महिलाओं के लिए आरक्षित रखने की व्यवस्था की गई है। इसी तरह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग के लिए भी स्थानों का आरक्षण जनसंख्या में उनके अनुपात के अनुसार किया जाता है। यह आरक्षण की व्यवस्था उनके द्वारा उनकी हिस्सेदारी को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अब पिछड़े वर्ग में पहले ऐसा होता था कि लोग जो हैं वो आगे नहीं आते थे, तो इसीलिए ये जो आरक्षण जो है वो इसीलिए किया गया है ताकि लोग जो हैं वो इस लालच में आगे जो है वो आए, ताकि इन वर्गों का हिस्सेदारी के साथ जो है वो प्रतिनिधित्व भी बढ़े, ठीक है। तो सभी को समानता है, सभी को जो है वो अपने कार्यों के लिए आगे आना चाहिए। जब कोई चुनाव की प्रक्रिया होती है तो सभी को अपनी हिस्सेदारी दिखाना चाहिए। मतदान इसीलिए कहते हैं, चाहे किसी भी वर्ग का हो, सभी को समानता मिलती है वहाँ पर, इसीलिए सभी को आगे आना चाहिए।
नगरीय प्रशासन के कार्य, शहरी संस्थाओं के दो तरह के कार्य होते हैं। एक अनिवार्य कार्य, जैसे शहर के लिए शुद्ध पानी की व्यवस्था, सड़कों पर रोशनी, सफ़ाई की व्यवस्था करना। तो देखिए, जन्म मृत्यु का पंजीकरण जो है, वो हमने देखा था ग्रामीण प्रशासन में ग्राम पंचायत का काम होता है, ठीक है? और यहाँ पर कार्य जो है वो नगरीय प्रशासन का है, जन्म मृत्यु का पंजीकरण। शहरों में जन्म मृत्यु का पंजीकरण, दमकल की व्यवस्था आदि कार्य जो है वो इन शहरी संस्थाओं के होते हैं, जबकि कुछ ऐसे कार्य भी हैं जिन्हें करना उन संस्थाओं की इच्छा पर निर्भर है, इन्हें ऐच्छिक कार्य कहा जाता है, जैसे सार्वजनिक बाग, स्टेडियम, वाचनालय, पुस्तकालय का निर्माण करना, वृक्षारोपण, आवारा पशुओं से छुटकारा, मेले, प्रदर्शनी का प्रदर्शनी का आयोजन, रैन बसेरे की व्यवस्था करना। तो ये कुछ ऐसे कार्य हैं जो इनकी इच्छा पर होते हैं, ये कर सकते हैं, इनका मन करता है और नहीं तो नहीं करते हैं। तो अनिवार्य कार्य जो है वो आप ध्यान में रखें। पूछा जाएगा कि नगरीय जो प्रशासन होता है उनके जो प्रमुख कार्य कौन से होते हैं। तो यहाँ पर शुद्ध जल की व्यवस्था करना इनका कार्य है, रोशनी, सफ़ाई, दमकल व्यवस्था, जन्म मृत्यु पंजीकरण, ठीक है, ये इनका अनिवार्य कार्य जो इनको करना ही है। स्वैच्छिक कार्य जो ये अपनी इच्छा पर कर सकते हैं, सार्वजनिक कार्य, स्टेडियम, वाचनालय, पुस्तकालय, वृक्षारोपण, आवारा पशुओं से छुटकारा, मेले प्रदर्शनियों का आयोजन। अनिवार्य कार्य जो है वो आप याद रखिएगा, स्वैच्छिक कार्य जो है वो कोई नहीं पूछता। नेक्स्ट देखिए, सोनू बोली कौन सा काम वार्डों में कराया जाए, यह तय कैसे होता है? तो फूफा जी ने बताया कि जैसे गाँव में नुक्कड़ अथवा चौपालों में स्थानीय लोग अपनी स्थानीय समस्याओं पर चर्चा करते हैं, वैसे ही शहर के महत्वपूर्ण स्थलों पर लोग बैठकर अपनी समस्याओं की चर्चा करते हैं। ये स्थान सार्वजनिक पुस्तकालय, वाचनालय एवं घंटाघर हो सकते हैं। ऐसे स्थानों पर चर्चा उपरांत उन समस्याओं को प्राथमिकता के आधार पर चुनकर पार्षद इनके कार्यों को संस्थाओं के माध्यम से करवाते हैं। तो जो जनता होती है वो सबसे पहले पार्षद के पास जाती है कोई भी समस्या के लिए, क्योंकि वो जो पार्षद है वही उनकी बात को आगे संस्था तक पहुंचाते हैं। इन कार्यों के लिए संस्थाओं को तीन माध्यम से पैसा प्राप्त होता है। अब इन संस्थाओं को चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है, तो पैसा जो है वो इन्हें कहाँ से मिलेगा? जैसे कि ग्राम पंचायत है, पंचायत समिति है और जिला परिषद है, तो इनके भी हमने पढ़े थे कि इनको जो आय जो है वो कैसे प्राप्त होती है। तो हमने क्या बात की थी उसमें कि जो ग्राम पंचायत है वो जो मकान पर कर लगता है, जो भी व्हीकल होते हैं उन पर जो कर लगता है, कोई भी मेले हैं, हाट बाजार है, तो उनसे जो प्राप्त आय जो है वो ग्राम पंचायत के पास जाती है, ठीक है। पंचायत समिति जो है वह भी इसी तरीके से उसके पास तो राज्य सरकार से प्राप्त अनुदान भी शामिल होता है पंचायत समिति के पास, ठीक है। जो व्यापारी होते हैं, बड़े-बड़े व्यवसायिक उद्योग लगाने वाले होते हैं, वो अपना टैक्स जो है वो पंचायत समिति को देते हैं। यदि हम ग्रामीण स्वशासन की बात करें, ठीक है, और उसके बाद जो जिला परिषद है उसे आय जो है वो केंद्र और राज्य दोनों के अनुदान से प्राप्त हो रही होती है, ठीक है। और इसके अलावा जो ऋण होता है सरकारी और गैर सरकारी ऋण, तो वहां के लोगों द्वारा जो अनुदान प्राप्त होता है वह जिला परिषद को जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ भी ये है कि इन संस्थाओं को तीन माध्यम से पैसा मिल रहा है। एक तो ये केंद्र और राज्य सरकारों से अनुदान जो राशि है जो प्राप्त करते हैं। दूसरा, ये विभिन्न शुल्क यानी कर लगाकर, अपने कर लगाकर और जुर्माने के द्वारा पैसा प्राप्त करते हैं। तीसरा, ये संस्थाएं अपने शहरवासियों पर विभिन्न कर लगाकर उनसे पैसा प्राप्त करती है। तो बिल्कुल तरीका तो वही है, ठीक है, शहरों और गांवों में। यहाँ पर भी उसी तरीके से यहाँ पर इनको अनुदान मिल रहा है, केंद्र और राज्य सरकार से भी मिल रहा है। दूसरा, जो शहरवासियों से विभिन्न प्रकार के कर जो हैं वो लिए जाते हैं, वही मकान कर हो गया, वाहन कर हो गया, इस तरीके से, ठीक है। और तीसरा जो है, किसी पर यदि जुर्माना लगता है तो वो भी पैसा जो है इन संस्थाओं के पास ही आता है। गांव व शहरों के विकास के लिए आवश्यक है कि प्रत्येक नागरिक अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए प्रशासन को पूर्ण सहयोग प्रदान करे। आओ अभ्यास करें, अपने माता-पिता अथवा बड़ों से पूछकर सूची बनाएं कि आपका परिवार ग्रामीण है, शहरी है, निकाय की संस्थाओं को कौन-कौन सा कर देता है, ठीक है। तो अपने माता-पिता से आप पूछिएगा कि हम जो है किस संस्था को अपना टैक्स जो है वो देते हैं। तो चलिए चैप्टर है जो है वो पूरा होता है। ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें। चलिए शब्दावली देखिए, भू राजस्व वह कर जो भूमि के प्रयोग के लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, सार्वजनिक कार्य, आम जनता से जुड़े कार्य, पेयजल, पीने योग्य पानी। चलिए अभ्यास प्रश्न करते हैं, फटाफट से आंसर देने की कोशिश करें। तो जो बच्चे देते हैं रेगुलर, बहुत अच्छी बात है और मुझे इतना अच्छा लगता है जो भी बच्चे जो हैं यहाँ इंटरेस्ट दिखाते हैं क्वेश्चन का आंसर देने में, तो उनसे पता लगता है कि वाकई में वो लोग जो हैं वो पढ़ाई जो है वो बहुत ज़्यादा ईमानदारी से मेहनत से कर रहे हैं। फायदा आपको ही होगा, जॉब आपकी लगेगी तो आपको बिल्कुल सोचना नहीं पड़ेगा किसी चीज़ के बारे में, ठीक है। तो बिल्कुल मन लगाकर पढ़िए।
फर्स्ट देखिए, नगरीय स्वशासन की इकाई है नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम। तो हमें पता है ये तीनों ही नगरीय स्वशासन की इकाई है। सबसे नीचे नगर पालिका है। नगर पालिका कौन सी होती है, फटाफट से सोचिए कि कौन सा जो क्षेत्र है, कितनी जनसंख्या जो है वह इसमें आनी चाहिए। तो हमने ये पढ़ लिया है कि जब पंद्रह हजार से या दस हजार से और एक लाख तक नगर पालिका होती है, एक लाख से लेकर पांच लाख तक नगर परिषद होती है और पांच लाख से ज्यादा है तो वह है नगर निगम में आ जाएगा। जैसे कि जयपुर है तो जयपुर नगर निगम में आ रहा है। हमारे देश में किस संविधान संशोधन विधेयक ने पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया है? तो किसने अपनाया है? तिहत्तरवें संविधान संशोधन ने। तो देखिए कितनी सरलता से हम लोग क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं कर रही हूँ, बल्कि आप लोगों के दिमाग में भी चल रहा है कि इसका आंसर यही होगा, क्योंकि आपने चैप्टर पढ़ा है। चैप्टर पढ़ना जो है वो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है, क्योंकि नोट्स जो हैं वो बाद में बनते हैं और नोट्स जो हैं वो एक ऐसी चीज होती है जो फैक्ट जो है उन्हें रटना होता है। यहाँ पर आप समझ के बहुत सरलता से कर पा रहे हो क्योंकि आपने पूरा मैटर पढ़ लिया है। नगर निगम के वार्ड का निर्वाचित प्रतिनिधि क्या कहलाता है? तो यहाँ वार्ड का जो निर्वाचित प्रतिनिधि होगा वो क्या कहलाएगा? पार्षद कहलाएगा। नगर निगम के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? तो हमने बिल्कुल लास्ट में पढ़ा था कि नगर परिषद के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है। सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर क्या रहेगा। तो यहाँ पर भी बिल्कुल नीचे से ही याद करिए कि नगर पालिका जो है उसका अध्यक्ष जो है नगर पालिका अध्यक्ष है, ठीक है, वो तो याद है आपको। नगर परिषद का अध्यक्ष सभापति है और सभापति से ऊपर जो है नगर निगम, तो उसमें महापौर है अध्यक्ष, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आएगा सभापति। ग्राम पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है? तो यहाँ पर तो पंच वर्ड आ रहा है, बिल्कुल समझ में ही आ जाएगा। ग्राम पंचायत का मुखिया जो है वो सरपंच कहलाता है। ग्राम पंचायत के ऊपर क्या है? पंचायत समिति। पंचायत समिति का मुखिया जो है वो प्रधान है। वहीं पर जिला परिषद जो तीसरा स्तर है वहां पर कौन है? जिला प्रमुख है। पंचायत समिति का जो सरकारी पदाधिकारी है वो खंड विकास अधिकारी है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। और एक और अधिकारी जो है इसी में जो है वो कौन है? अगर हम सरकारी पदाधिकारी की बात करें तो वह है प्रधान, ठीक है। प्रधान और खंड विकास अधिकारी जो है वो पंचायत समिति के ही सरकारी पदाधिकारी हैं और प्रधान जो है वो पंचायत समिति का मुखिया भी है। उसके बाद देखिए अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, मुख्य कार्यकारी अधिकारी के का जो कार्य हैं वो बताइए। तो बिल्कुल बताइएगा आप। पंचायती राज के स्वरूप को चित्र द्वारा दर्शाइए। तो मैंने आपको वो त्रिस्तरीय ढांचे का स्वरूप जो है वो कई बार बता दिया है, ठीक है। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, ग्राम पंचायत को आय कहाँ कहाँ से मिलती है? तो ये भी हम बात कर चुके हैं।
कि ग्राम पंचायत को आय जो है वो कहाँ से मिलती है। नगरीय प्रशासन के कार्य बताइए, ये भी हमने पढ़ लिया है। ग्राम सभा पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। ग्राम सभा जो है वो क्या होती है, तो 18 वर्ष से ऊपर के जितने भी लोग होते हैं वो सभी ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। इस तरीके से बैठक जो है वह एक वर्ष में चार बार होती है, तीन महीने में एक बार होना जरूरी होती है। तो यही सब जो है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो चैप्टर आप लोगों ने यदि ढंग से नहीं पढ़ा है तो इन क्वेश्चन का आंसर आप नहीं दे पाओगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहती हूँ चैप्टर को आप अच्छे से पढ़िए, क्वेश्चन आंसर तो फटाफट से सही हो जाते हैं। तो यहाँ तक हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है और आप लोगों को समझ में भी आया होगा। तो हम लोगों ने नाइन चैप्टर जो है वो complete कर लिए हैं और एट्थ क्लास का जो लास्ट चैप्टर है वो अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और वो जो चैप्टर है उसका नाम है rajasthan में कला एवं संस्कृति, जो कि बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.